और ये पहली बार नहीं हुए 30 अपरील 2022 को आंधी आने के कारेंच से जो सुपर स्ट्रक्शर का जो सेग्मेंट था वो गिरा था और आप सब लोगों को पता होगा उस समें हम विपक्ष के नेता रहें और हमने इस पर सवाल उठाए थे और आप सब लोगों को अवगत कराना चाहेंगे कि इससे जुड़ा हुआ जो सवाल है ये विधान सभा में भी दो बार आया पहला सवाल जो आया था वो अजीच चर्मा जी का था वो दिनान के एक मार्च दो हज़ार तेश को आया था उस समय हमने अगवानी घाट पर जो पूल बन रहा था सुल्तान गन से जंगा नादी के उपर उसको लेकर के जवाब हमने दिया था और वो जवाब आप लोगों के समक्ष है यहाँ पर है और दूसरा सवाल एक और आया था वो तारीक है 13 मार्च 2023 यह डॉक्टर संजीव है परबता के विधायक है उन्हें ने पूछा और दोनों बार हमने जवाब में यह बताया था कि दुरघटना की जाच जो है प्रतिस्थित संस्थान आईटी बॉम्बे आईटी रुरकी एवब एन आईटी पटना की विश्यशक यह प्रोफेसर द्वारा कराया जा रहा है ताकि जो कारणों का सही पता लग पाए और आप सब लोग जानते हैं स्ट्रक्शनल में जो बहतर संस्थान जिसको माना जाता है वो आईटी रुरकी को माना जाता है जब पहली बार ये घटना हुई थी जब हम नेता विरोधी दल थे तो उस समय जो सेग्मेंट जो टूटा था उसको ले करके हम सब लोग आशंका में थे शक में थे कि भाई इसकी पूरी तरीके से चाहे स्पैन हो स्ट्रक्शरल हो सारी सेग्मेंट की जो हैं हम लोग जाच करा ले उसके बाद जो हम लोग कोई कदम उठाए हमने डोवेंबर में रिव्यू मीटिंग भी की थी पत्रनिर्मार में भाग की जिसमें हम सब लोगों ने निर्देश दिया था कि इसकी चांच होनी चाहिए सारे संस्थानों को हम लोगों ने अप्रोच किया और आईटी रुड़की को हम लोगों ने खास तोर पे माना कि इसका जी रिपोर्ट होगा उस अधार पे हम लोग काम करें आईएटी रुड़की का ये रिपोर्ट है पियर नमबर पाँच अगवानी घाट सुल्तान गरेंज पेच को ले करके इसमें साफ साफ इस रिपोर्ट पर अगर हम पढ़ें तो हम आपको बता दें अगरेंगे रिपोर्ट पर अपरिल तो थाउसन ट्वेटी तू दिरिगा रिपोर्ट थंडर्स्टर्म अंडर विंडी कंडिशन यानि आणी तुफान के कारण जो है वो गिरा और इएएटी रुरकी वस अप्रोष तो इंवेस्टिगेट कि दी इंचिटर्ट दुट्राइटो कम अप विट अप्रोष तो एसमें यह महत्कून है कि तो रिथी तुट्ऑ थितन है आप समझ जागी कि IIT रूर की कहरता है पर भाकी कि एसलिपोरट के अधार पर बाकी कर、 जो आपका structural जो design था खास्त वरकर जितने segment थे सब को हमारे department ने तोड़ा और हमने यहाँ जवाब में भी दो फर्द आप देखेगा विधान सभा की जवाब में भी बोला कि दुरगटना होने की कारण च्छतिगरस हो गया था जिसकी जाद जो है IIT रुरकी द्वारा कराकर पुन उक्ट स्पैन को तोड़ कर नए सिरे से तयार करने का कारण प्रगति पर है यानि हम लोगों कोई शंका थी उसले कई जो इसमें segments थे हम लोगों ने द्वस्त कर दिया और पियर नंबर पांच का जो था उसको IIT रुरकी का है उसमें रिपोर्ट भी आना है यानि पहले से हम लोगों को शंका थी कि इसमें डिजाइन में फॉल्ट है उसलिए काफी structural चीजें जो है तोड़े गए और हम लोगों का निर्दय था कि पूरी तरीके से तोड़ करके क्योंकि बार-बार कंप्लेन आरा था बाननी सदस्यों ने दोनों बार जो है इस बात को दोनों सदस्यों ने विदान सभा में उठाया था तो अब हम लोग निर्दय पर ले कि भाई नहीं इसको पूरी तरीके से तोड़वा करके कोई रिस्क ने लेना है इसलिए पूरी त साथ ECS पर्तनर्वान विभाग है जो बाते हैं टेक्निकली यह आप लोगों को अवगत कराने का थाम करेंगा